तुम लें जी नमस्गार बावोज्थ पवंस मेरी के भाई गाना आ आदे हमागे दार लेजाथ बाडू दे फ़ह और जी यहां यह गाना जो है आते के साथ लोगों ने विवात करना शुरू कर दिया और ये बोला कि जो है लेजात बाड़ु देवखर जो है किसका कोपी किया हुआ है कुछ लोग बोड़ रहते कि चोरी किया हुआ है जी हां खेसाईलाल यादो जी का गाना जिसका नाम था बोरफ जी हां बोरफ गाना से लोग बोड़ रहते कंपेर कर रहते लेकिन वह ही जो के चाहने वाले हैं, जो है, उनका कहनाम था, कि बरफ यह गाना कॉपी नहीं है, क्यासा यादो जी वाला, बलकि खुद जो बरफ गाना है, क्यासा यादो जी किया, इभाई है, खुद यह का तो कोपी है, किस गाना का, जी हाँ, मजनुवे message. एसा जो यह लोग काहना था लेकिन आज जो हम इसी पर बात नहीं करने वाले हैं हम बात करने वाले वह बात करने बारे बात करने वाड़ा करने पर है पूरा यूट्यूप का मामले मैं करने अility कांण चाहता यह तो अनों बढ़े répondu का अल्गिष? कल जो बिवाद हुआ भाईया सो बिवाद हो गया ठीक है न लेकिन ये पीडियो हम चाहता हूँ कि पूरा भुचपूरियों फैले शेयर करना भाईया आपका काम है इसलिए क्योंकि पावश्टा पवंसिंग जो है डोड़ाई महीना बाद भले गाना लेका आए है ठीक है कितना यूँ भाईया हो गया है गाना के लिए विवाद लेकिन एक बात था है कि पूरा भारत में पावश्टा पॉंसिंग गाना को किया जा रहा है पसंद और इसी के साथ जो है पावश्टार का जो गाना है नंबर टू ट्रेंडिंग पर चल रहा है इंड ओल ओबर यहां मुजिक सक्षन पर आप यहां इसकी सोट पर देख सकते हैं तो वहीं जो है खिसाईलाल यादो कि पीछे नहीं है इनका भी यह तिन चार ओ गाना जो है ट्रेंडिंग में है लेकिन बहुत पीछे है ठीक है और एक गाना प्रूमत प्रेमी यादो का भी देवखर का ग यह भाई मिलता है अगली बार तबक जाहिन नमस्कार